अरुण, आपको अच्छा लगा बजट, ये थोड़ा मेरे लिए सरप्राइजिंग है।
तीन चार पॉइंट्स मैंने पिछले तीन बजट स्पीच देखे तो थोड़े प्रपोजल्स तो वैसे अलग वर्ड्स में थे, बट इंपॉर्टेंट दो नहीं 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 दो हज़ार सैंतालीस का कोई मेंशन नहीं, अमृतकाल का मेंशन नहीं, विकसित भारत का मेंशन नहीं, आत्मनिर्भर का मेंशन नहीं है।
<laughs> जल्दी से जी। हाँ, हाँ। मैं मैं विस्तार से बात करूंगा, एक बार फटाफट बताइए। हाँ
प्रायोरिटीज क्लियरली चेंज हुए हैं, बड़े बड़े चेंजेस इनकम टैक्स में अनाउंस किए हैं और प्लस कहा है कि विद इन सिक्स मंथ्स हम comprehensive review income tax act का करेंगे। क्लियर एक्नॉलेजमेंट है कि इनकम टैक्स एक्ट पूरी तरह से ब्रोकन है, इसको इसको कंप्लीट ओवरऑल की जरूरत है। और जो इनकम टैक्स में आज चेंजेस किए हैं, भले टीडीएस हो, कैपिटल गेन रेजिम हो, रीअसेसमेंट के रेजिम हो, सबसे ज़्यादा इनकम टैक्स की डिमांड और लिटिगेशन यहीं अटके हुए। मेरे ख्याल से from income tax point of view finance minister ने बहुत बोल्ड मूव्स अनाउंस किया है और कहा है कि छह महीने में ये इनकम टैक्स एक्ट ऑलमोस्ट आपको एक नए ढांचे में दिखेगा।
ओके। इस बीच अरुण कुछ आ, आ, खोज कर लाए हैं कोई?
बायबैक का जो या बायबैक का जो टैक्सेशन है थोड़ा कॉम्प्लिकेट किया है, जहां तक मैं देख रहा हूँ।
हम्म जी बताएं।
कंपनी के हाथ में नहीं है, शेयर होल्डर के हाथ में है, बट वो कह रहे हैं कि डीम डिविडेंड करके टैक्स करेंगे और जो भी आपका कॉस्ट है
हाँ राइट। क्या क्या करके टैक्स करें?
Deem dividend.
Deem dividend.
dividend deem dividend करके टैक्स करेंगे और बाद में आगे जाके जब आपका कोई कैपिटल गेन होगा तो जो भी कॉस्ट था वह उसका सेट ऑफ हम आपको बाद में देंगे।
हम्म
थोड़ा मुझे इसमें कॉम्प्लिकेशन दिख रहा है बायबैक में।
मुझे तो आपको सुन के ही कॉम्प्लिकेशन लग रहे हैं।
मतलब ये डीम डीम हाँ डीम डिविडेंड मतलब ये डिविडेंड करके टैक्स करेंगे।
हाँ हम्म
सिंपल पार्ट ये है कि कंपनी के हाथ में नहीं, शेयर होल्डर के हाथ में रहेगा, बट वो कह रहे हैं कि हम we will tax it as a deemed dividend.
तो डीम dividend रहेगा तो डिविडेंड पे तो टैक्स कंपनी लगाती है ना, डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स
अभी भी नहीं है, now it's in the hands of share holder.
अभी रेसिपिएंट के हाथ में आ गया ना।
पूरा नहीं, इवन डिविडेंड।
तो अभी कंपनी के हाथ में नहीं रहेगा।
बेसिकली एक मिनट, एक मिनट अरुण, आप इसको इस तरीके से जरा स्टडी कीजिए।
वेरी सरप्राइजिंग।
मैं मेरी बात सुनिए,
उनका उनका कहना यह है कि जो भी बायबैक का आपका पैसा आएगा तो
अरे आप मेरी बात तो सुनिए, एक एक इसको इस तरीके से देखिए, जब डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स बढ़ा दिया था सरकार ने तो सारी आईटी कंपनियों ने सोचा कि हम बायबैक करते हैं, ठीक है, ताकि बायबैक करने में आपको टैक्स कम देना पड़ता है। सरकार ने कहा ये लो, ये वाला लूप होल भी बंद।
बट बायबैक का मैं सिंपल समझाता हूँ, कोशिश करता हूँ। अगर कंपनी ने बायबैक किया तो आज ट्वेंटी परसेंट टैक्स कंपनी भरेगी बायबैक पे, शेयर होल्डर के हाथ में कुछ नहीं है। अभी जो फाइनेंस मिनिस्टर ने प्रपोज किया बजट में वो ऐसा है कि जो भी बायबैक टैक्स होगा वो शेयर होल्डर के हाथ में होगा एज डिविडेंड। मतलब समझो मैं शेयर होल्डर हूँ और मैं और पाँच हज़ार रुपये का मैंने बायबैक अवेल किया और मेरे हाथ में पाँच हज़ार आया, तो आज क्या होता है मेरे हाथ में कि पाँच हज़ार का जो कॉस्ट है एक्विजिशन का वो आपको सेट ऑफ मिलता है और कैपिटल गेन चार्ज होता है। अभी नहीं होगा। जो भी आपको जो भी आपको अमाउंट
एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, नहीं समझा, नहीं समझा, सुनो। इन्फोसिस, एक एक मिनट सुनिए, सत्रह सौ रुपये का भाव है इन्फोसिस।
मैंने पचास हाँ
इन्फोसिस करेगा बायबैक, समझिए मेरे पास तीन शेयर, मेरे पास मैं पाँच हज़ार रुपये बायबैक में टेंडर करता हूँ तीन शेयर, ठीक है।
हाँ हाँ आपका कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन
मेरा कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन इन्फोसिस का कुछ भी समझ लो ना सर, मेरा समझ लो पाँच सौ रुपये का है, मुझे बारह सौ रुपये पर शेयर प्रॉफिट हो रहा है फॉर एग्जांपल, ठीक है।
हाँ हाँ हाँ
अब मुझे बताओ कि कितना टैक्स, कितना टैक्स
टोटल पाँच हजार रुपया, सेवनटीन हंड्रेड इंटू थ्री, पाँच हजार आठ सौ, एक सौ आपके हाथ में आया।
बराबर,
Entire fifty one hundred will be dividend, entire पूरा।
हाँ पूरा डिविडेंड, हाँ
और जो आपका एक्विजिशन कॉस्ट था पाँच सौ रुपया, वो फ्यूचर में जब आपको कोई कैपिटल गेन आएगा उसके अगेंस्ट कैपिटल लॉस करके सेट ऑफ होगा।
हाँ हाँ हम्म, मतलब बायबैक बंद, सिंपल बताओ ना यार।
अब वो आप आपने बोलना है, बट which means कि entire hundred percent money tendered in buyback will be taxable as dividend.
ना ना, हो ही गया ना, ठीक बात है। तो अब कंपनियां बायबैक करेंगी नहीं, और अगर करेंगी तो शेयर होल्डर्स उसमें बायबैक में शेयर देंगे नहीं। और अगर करना ही है, कोई इन्फोसिस, कोई विप्रो, कोई आया टीसीएस जैसी कंपनियों के पास भारी भरकम जो कैश,
But timing difference है अनिल भाई, मतलब आज कल फ्यूचर में कैपिटल गेन होगा, अगर आज मेरा ऑलरेडी कोई कैपिटल गेन है और फिर कोई बायबैक होता है तो फिर भी it is it is advisable, क्योंकि आप वो लॉस को सेट ऑफ कर सकते हो वहां।
नहीं नहीं, वो वो चीज़ ही बंद हो, लूप होल बंद हो जाएगा। क्योंकि पहले ये था, मोटा डिविडेंड कंपनियां देती थी, उस डिविडेंड पे टैक्स बढ़ा दिया गया, उस डिविडेंड के टैक्स को नकारने के लिए कंपनी ने बायबैक शुरू किया।
थोड़ा कॉन्वोल्यूटेड है।
अब बायबैक पे सरकार को लगा कि यार ये तो इधर पैसा बचा रहे हैं, तो हम बायबैक पे भी डीम डिविडेंड तरह कर लीजिए। अब होगा ये, अगर बायबैक आया तो बायबैक ओपन मार्केट के थ्रू होगा, टेंडर ऑफर से नहीं होगा। ओपन ऑफ मार्केट से होगा तो तो बायबैक कंपनी को ही अपने शेयर खरीदने, तो उसमें तो कोई टैक्स देना नहीं है। अरुण कुछ और बजट के जो टैक्सेशन से रिलेटेड प्रपोजल है उस पर कुछ एक डीप इंसाइट देना चाहते हैं।
मेन पॉइंट जो विजय जी ने अभी कहा था कि प्रॉपर्टी पे या कैपिटल गेन्स ओवरऑल ही उन, उनका कहना है कि दो होल्डिंग पीरियड है, ट्वेल्व और twenty four months largely, और अगर आप लॉन्ग टर्म हो
Month, yes yes yes. Capital asset बारह percent, listed capital twelve point five और एक एक साल हो गया वो।
twelve point five, twelve point five no no indexation.
हाँ
हाँ, मतलब अगर आपने दस साल पहले कोई प्रॉपर्टी खरीदी है तो आपको, और आपने पचास लाख पे खरीदी है तो एक इन्फ्लेशन इंडेक्स रहता है, आपका कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन, आपको इंडेक्सेशन का बेनिफिट मिलता है, तो पचास का आपका कॉस्ट अस्सी लाख हो जाता है विथ इन्फ्लेशन। और अगर आपने एक करोड़ पे बेचा तो सिर्फ बीस लाख पे आप long term capital gain twenty percent भरते हैं। अभी फिफ्टी लाख का आपका कॉस्ट है, दस साल बाद आपने एक करोड़ पे बेचा तो अब, अब आप वो पूरा पचास लाख पे साढ़े बारह परसेंट पे टैक्स भरोगे।
<coughs> पहले क्या था, पहले तो ये बताओ, और अब क्या है?
गोल्ड का पहले ट्वेंटी परसेंट था टैक्सेशन, हाँ long term I think, long term नहीं, हाँ या तो होल्डिंग पीरियड तीन साल था, तो लॉन्ग टर्म अभी गोल्ड पे उन्होंने क्या किया है, रियल एस्टेट या गोल्ड दोनों पे ट्वेंटी परसेंट पहले था लॉन्ग टर्म, अभी साढ़े बारह टक्का।
हाँ, शॉर्ट टर्म, long term, short, हाँ शॉर्ट टर्म तो खैर पूरे आपका इंडिविजुअल स्लैब में ही रहता है। हम्म हम्म
होल्डिंग पीरियड तीन साल था लॉन्ग टर्म के लिए, होल्डिंग पीरियड दो साल कर दिया कि दो साल के बाद गोल्ड लॉन्ग टर्म, अभी तीन साल है।
हाँ, अरे अरुण जी, अरुण जी ने कुछ ऑब्जर्वेशन निकाले, जल्दी से बताए।
हाईलाइट्स टैक्स में angel tax abolition positive, capital gains, नहीं, नहीं, फटाफट कर रहा हूँ।
एक मिनट, इंडियन टैक्स ना ना आराम से, हाँ
Angel tax abolition positive, indexation negative, capital gains changes neutral, reassessment positive, reassessment buyback taxation negative,
अरे इतना इतना तो इतना आराम से, अरे एक मिनट, आशा आराम से एक एक बताओ, चार ही बताओ, लेकिन चार अच्छे से बताओ।
angel tax abolition positive, big big positive, कैपिटल गेन्स न्यूट्रल, सिंप्लीफाई किया है but indexation big negative, big negative, reassessments के चेंजेस किए हैं पॉजिटिव, buyback big negative,
angel tax हटा दिया वो बढ़िया किया, ओके, जो बढ़ाया वो लेकिन न्यूट्रल, ठीक है, ठीक, indexation हटा दिया वो, ठीक है, हाँ हाँ, buyback big negative, ठीक है। उसके पहले क्या बोला था?
रीअसेसमेंट्स लिटिगेशंस के हिसाब से बेटर है।
हाँ खोला है। वो अच्छा किया हाँ ठीक बात है।
इक्वलाइजेशन लेवी को जो हटा ई कॉमर्स ऑपरेटर्स पे पॉजिटिव, इंडिविजुअल टैक्सेशन आशावादी इंसान हो तो पॉजिटिव, अगर मैं देखूं
हाँ पॉजिटिव ओके। हम्म
के बेनिफिट को खत्म।
तो न्यूट्रल है। Angel tax positive, capital gains neutral, indexation negative, buyback taxation <laughs> big negative, equalisation levy जो ई कॉमर्स ऑपरेटर्स पे हटा दिया है पॉजिटिव। एक ऑब्जर्वेशन है कि मुझे लगा था सुबह एम्प्लॉयमेंट लिंक टैक्स इंसेंटिव्स आएंगे, तीन तीन चीज़ें उन्होंने अनाउंस की, पर एम्प्लॉयमेंट लिंक टैक्स इंसेंटिव्स जो पहले देते थे वो नहीं अनाउंस की। तो गवर्नमेंट का एक जो एक अप्रोच है वो है जो भी करना है हम डायरेक्ट करेंगे, कंपनीज को इंसेंटिव नहीं देंगे कि आप एम्प्लॉयमेंट ऐड करो, हम हम वो इंसेंटिवाइज करेंगे, but we will directly transfer.
हम्म हम्म हम्म
Income tax का जो ओवरऑल, ये हम ना भूलें कि वित्त मंत्री ने कहा है कि छः महीने के अंदर वो पूरा कॉम्प्रिहेंसिव रिव्यू करेंगी इनकम टैक्स एक्ट का।
हम्म
तो जिनके भी सजेशंस हों आज से ही शुरू कर दें। हू नोज, छः महीने बाद कैपिटल गेन्स वापस चेंज आ जाए कुछ पॉजिटिव। विवाद से विश्वास स्कीम ला रहे हैं वो लोग, मतलब जो इनकम टैक्स का जो लिटिगेशन है जो पाइलअप ही होते जा रहा है, चार साल पहले लाया था, बड़ा उसको एक ये मिला था सपोर्ट या response from the tax payer, वापस ला रहे हैं क्योंकि चार साल में बहुत लिटिगेशंस बढ़ गई हैं।
हम्म
और सुप्रीम कोर्ट में अगर अभी इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को अपील करना होगा तो मिनिमम पाँच करोड़ के ऊपर का टैक्स केस होना चाहिए। अगर पाँच करोड़ के नीचे हो और हाई कोर्ट में डिपार्टमेंट हार जाए तो डिपार्टमेंट सुप्रीम कोर्ट तक नहीं जा सकती।
हम्म हम्म।